लीला पूर्वक माने बनावटी नहीं, स्वाभाविक रूप से लोगों के पृतियादर का भाव हो और लोगों का सत्कार किया जाए, कहीं किसी प्रकार की कोई कमी नहीं, जिसको जो चाहिए उसको वो बस तू दी जाए। क्योंकि कोई कितना भी बड़ा दाता हो, दानी हो, लेकिन अगर वो अनादर पूर्वक देता है, अथवा अवग्या पूर्वक देता है, तुसका दान और दान का फल सब नश्ट होगा। आप बहुत बड़े दानी हो, सबेरे से साम तक खुब लुटाते हो, लेकिन अवग्या पूर्वक कोई मांगने है, चलो चलो पीसे चलो मिलेगा, मिलेगा, घबडाव मत, चलो लो चलो हटो, उनको आने दो, इस तरह की बातें अगर करते हैं, इस तरह की भावना होती है, तो सब किया कराया दान घर्थ हो जाता है, लेकिन अवग्या पूर्वक नहीं, विनम्रता पूर्वक, और अपमानित करके, डाट करके, उसे दीन हीन समझ करके, आपने अगर दिया, तो आपका दिया हुआ सब दान, दो कौड़ी का विकार होती है, सम्मान पूर्वक दान क एकर दो करता है, सम्मान प्रयो करता है, पूर्वक देस्ष我 खुजक है, घर कम भीजे है, सम्मान पने सम्मान हम दिया है, तो आपका दिया है, सम्मान प्रयोन सम्मान तोंसक्वाय मादन करके, लेकिन मुझं से घिक अगर हैं ले तो हुग 힘 वोग्मानrieben पनियों समाने सब